Now resuming back, हम लोग पढ़ रहे थे mains पेपर 1 2019, उसके सोशल साइंस के क्वेश्चन। तीसरा प्रश्न कल्चर के बारे में, let us check. Do we have cultural pockets of small India all over the nation? Elaborate with examples. क्या हमारे राष्ट्र में सर्वत्र लघु भारत के सांस्कृतिक क्षेत्र है? उदाहरणों के साथ सविस्तार स्पष्ट कीजिए। 250 वर्ड्स, 15 marks. ये कल्चरल डाइवर्सिटी के बारे में पहले भी UPSC ने प्रश्न पूछ चुके हैं। 2015 में पूछा कोई भी चार कल्चरल एलिमेंट्स ऑफ डाइवर्सिटी के बारे में चर्चा कीजिए। 2016 में पूछा कि भाषाओं के आधार पर हमने राज्यों का निर्माण किया लिंग्विस्टिक स्टेट्स, तो उससे क्या भारत की यूनिटी को मजबूती मिली है। 2017 में पूछा कि भारत के अंदर regions they form cultural units rather than the states, give your examples and view point. और उसी के कंटिन्यूएशन में ये वाला प्रश्न कि क्या पूरे भारत के अंदर हमें छोटे-छोटे भारत के कल्चरल पॉकेट्स मिल जाते हैं? एक भारत नहीं है, उसके नीचे अलग-अलग कल्चरल पॉकेट्स हैं, छोटे-छोटे भारत। तो इंट्रोडक्शन, यहाँ पर आप कल्चर को डिफाइन करेंगे। आगे के प्रश्नों में हमने क्या किया, कल्चर के ओरिजिन दे दिया कि इतने सारे अलग-अलग भाषा हैं और ये सब, अ, टाइप ऑफ बोल बच्चन किया था। लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिकली हम कल्चर को डिफाइन इसलिए करेंगे ताकि उसके ये ये एलिमेंट है, फूड है, क्लोथ है, वैल्यूज़ हैं, वो कैसे अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग दिखता है। Like that we can outline the pockets. इसलिए कल्चर को डिफाइन करना यहाँ ज़रूरी बनता है। And then you can write some of the factors that affect the culture. और फिर बॉडी के अंदर आप एग्जाम्पल से समझाएंगे कि कैसे भारत में अलग-अलग कल्चरल पॉकेट्स हैं। जैसे हिमालयन रीजन में आपको 3 कल्चरल पॉकेट्स मिलेंगे। नॉर्थ इंडिया के अंदर वैसे लगता है कि एक हिंदी बेल्ट ही है, बट उसमें भी 3 अलग-अलग कल्चरल पॉकेट्स हैं। साउथ इंडिया के अंदर, साउथ इंडिया मतलब सिर्फ राइस और इडली सांभर ऐसा नहीं, वहाँ पर भी 4 अलग अलग भाषाओं के हिसाब से कल्चरल पॉकेट्स मिलते हैं। वेस्टर्न इंडिया में भी अलग है और नॉर्थ ईस्ट के अंदर भी ऐसा नहीं कि north east tribal culture is one, वहाँ पर भी इंटरनल डिफरेंसेस है। So like that we have small small cultural pockets in India. And then conclusion, हाँ yes there are many small pockets in India, but still we have stu-, stood united because of our spirit of love, tolerance, brotherhood, और उसको हमने आगे बढ़ाना है। ऐसे पॉजिटिव कंक्लूजन में एंड करेंगे। यहाँ पर भी वही नहीं कि हिंदी भाषी और, अ, मराठियों के सामने लड़ाई चल रही है वगैरह, नेगेटिव लिखने की कोई ज़रूरत है नहीं। सो लेट अस स्टार्ट। सबसे पहले इंट्रोडक्शन हम डिफाइन कर सकते थे, ओरिजिन दे सकते थे या डेटा दे सकते थे अबाउट कल्चरल डाइवर्सिटी, लेकिन मैंने आपको बताया कि क्यों ये, because we have to classify the Indian cultural pockets, इसलिए डिफाइन करना ज़्यादा उपयोगी होगा। So we can define the culture. Culture is a way of life that is common to a group of people.
कल्चर के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है मटीरियल कंपोनेंट जहाँ पर आप फूड, ड्रेस, ऑर्नामेंट, हाउसेस, उस हिसाब से कुछ लोगों का एक ग्रुप बन जाए तो आप बोलें ये वाला कल्चर है। Then non material components, symbol, attitude, ideas, belief, family value, custom, song, dance, music, उससे if there is a group of people then we say ये उनका कल्चर है। ये कल्चरल कंपोनेंट अपने आप नहीं बनते, उस पर बहुत सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, जैसे कि geography of a region, climate, economy, और वो रीजन के अंदर कौन सा एथनिक, लिंग्विस्टिक या रिलीजियस ग्रुप ज़्यादा डोमिनेंट है, तो वो जो भी क्लोथ पहनते होंगे, जो उनका वैल्यूज़ होगा, वही बाकी सब लोग भी कॉपी करेंगे। And as a result, consequently, we can identify the following cultural pockets of small India all over the nation. और फिर बॉडी के अंदर आप अलग-अलग एग्जाम्पल देंगे। एग्जाम्पल के अंदर कोई बहुत ज़्यादा सोच विचार की ज़रूरत नहीं। माजिद हुसैन की ज्योग्राफी ऑफ India, उसका आई थिंक चैप्टर थर्टीन है, the cultural setting of India, तो बस वही चीज़ें कल्चरल ज्योग्राफी की यहाँ पर लिखनी है। सबसे पहले आप नॉर्थ से शुरू करो तो नॉर्थ में एकदम ऊपर है हिमालय। सो हिमालयन रीजन तो वहाँ लैंग्वेज के हिसाब से कश्मीरी एंड पंजाबी और ये सब दिखता है, बट माजिद हुसैन में जो दिखा है just those things we have to copy. तो माजिद हुसैन कहते हैं कि हिमालयन रीजन के अंदर तीन cultural pockets हैं। पहला है लद्दाख का कल्चरल रीजन जहाँ पर बुद्धिज़्म और लद्दाखी लैंग्वेज प्रेवलेंट है। दूसरा है कश्मीरी मुस्लिम वाला रीजन जहाँ पर उनका इस्लामिक कल्चर है। और तीसरा है किन्नौरी देवभूमि कल्चरल रीजन जो कि हिमाचल और उत्तराखंड के पहाड़ी प्रदेश में उनका देवभूमि हिंदू टाइप का कल्चरल रीजन दिखता है। So these are the three cultural pockets within India. तो हम बोल सकते हैं तीन छोटे छोटे भारत वहाँ पर हैं। फिर वहाँ से थोड़ा एकदम नॉर्थ मोस्ट से थोड़ा बीच में आए नॉर्दर्न India. नॉर्दर्न India के अंदर भी तीन अलग अलग cultural पॉकेट हैं। पहला है पंजाब के इलाके में Sikh Gurmukhi cultural region of Punjab and union territory of Chandigarh. उसके बाद ट्रेडिशनल हिंदी बेल्ट में आप पाएंगे Hindi Hindu cultural belt Bihar, Haryana, Madhya Pradesh, Rajasthan, Uttar Pradesh में। ये सब माजिद हुसैन ने ही टर्म्स दिए हैं अपने बुक में, तो ये सब लिखने में मतलब ये धार्मिक और ये ऐसा हिंदू लिख सकते हैं कि नहीं, there is no need to be shy of, जो है वही हमने लिखना है। At the same time you mention other things कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदी हिंदू बेल्ट बोल के बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश ये सब एक समान है। This is not a common belt. उसके अंदर भी बहुत सारे इंटरनल डिवीजन हैं, कास्टिज्म के नाम पर कंजर्वेटिज्म, पैट्रियार्की, सोशल टैबूज, फिर वहाँ पर ये मियो पंचायत, जाट की खाप पंच, जाट और खाप लोग, खाप पंचायत, ठाकुर, भूमिहार, डेरा, उनका अपना अलग अलग अस्तित्व। तो वो जहाँ पर जितने डोमिनेंट है उस हिसाब से cultural pockets of small India अलग अलग दिखते हैं।
और फिर तो नॉर्दर्न India में तीन पॉकेट्स हैं, पहला तो ये सिख गुरुमुखी वाला, दूसरा हिंदी हिंदू बेल्ट, और तीसरा पॉकेट है urban cosmopolitan culture of Delhi and NCR region, वो दिल्ली वाला कल्चर। तो उनका जो भी कुजीन, मतलब आ, आ, जो भी वो खाना खाते हैं, अटायर, पोशाक, speech, gesture, attitude, they are quite distinct from the other parts of northern India. फिर आप सदर्न India में जाइए तो वहाँ आपको पता चलेगा आंध्र और तेलंगाना तो तेलुगु भाषा, कर्नाटक कन्नड़ा भाषा, तमिलनाडु तमिल भाषा, केरला मलयालम भाषा, एंड अकॉर्डिंगली उसके चार cultural pockets बन जाएंगे क्योंकि चार अलग अलग भाषा है। ये बात सही है कि all this languages come from the same Dravidian language family, और वहाँ पर थोड़ी कुछ सिमिलैरिटीज़ भी है। चारों रीजन में आप पाएंगे फूड में राइस चावल का उपयोग ज़्यादा होता है। अटायर के अंदर वो लुंगी पहनना पसंद करते हैं क्योंकि ह्यूमिडिटी वहाँ पर ज़्यादा है, फिशिंग और राइस फील्ड में काम करना है तो पैंट होगा उसको ऊपर चढ़ाने से ज़्यादा लुंगी में पहन के काम करना it is more comfortable. तो बट ऐसा नहीं बोल सकते पूरा South India is all idli sambar and lungi culture, नहीं, their cultural aspects are very different within and across the states, अलग अलग हैं। जैसे कि केरला, वहाँ पर Nair, Ezhava and Warrior communities they practice matrilineal system, कि जहाँ पर बेटियों को प्रॉपर्टी राइट, सोशल कस्टम्स के अंदर उनके आसपास वो सब चलता है। आंध्र के अंदर उसका ऑपोजिट है कि वहाँ पर रेड्डी लोगों का culture it is having more patriarchal values, कि जहाँ पुरुष और बेटे का ज़्यादा सम्मान और property rights and everything social custom उसके आसपास चलते हैं। और फिर आंध्र के अंदर आप पाएंगे loyalty for the clan, hero worship, they are more prevalent. वो Indra the tiger movie Sony Max पर जितनी बार आता है आप देख लीजिए एक आध बार, एवरी वीक पांच बार तो होता ही है, then you will know what is their culture. Then Karnataka, Telangana, ऐसा नहीं कि वहाँ पर राइस लोग ज़्यादा खाते हैं, वहाँ non rice type of variety is also very frequently used. So that means internally there are many different cultural pockets. Tamil Nadu तो ऐसा नहीं बोल सकते वहाँ बस तमिल द्रविडियन कल्चर, नो, वहाँ पर ट्रेडिशनली जो भी ब्राह्मणिकल टाइप ऑफ प्रैक्टिसेस थी, फिर वहाँ पर द्रविडियन मूवमेंट शुरू होता है, तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन सी पार्टी या कौन सा ग्रुप ज़्यादा पावरफुल है, ब्राह्मण और non Brahmin, accordingly you will district wise आपको अलग अलग small India दिखता है। So there is not a single Tamil Indian culture. So thus South India has many small cultural pockets of India. फिर वेस्ट में आप जाइए तो क्या है, गुजराती, गुजरात और राजस्थानी लैंग्वेजेस, उसमें समानता ये है both of them belong to the same Indo Aryan group of linguistic family.
दोनों ही जगह पर हिंदुइज्म और जैनिज़्म के ज़्यादा सिग्निफिकेंट प्रेजेंस है। तो उस हिसाब से उनका कल्चर गुजरात राजस्थान का बाकी सब इलाकों से थोड़ा अलग दिखेगा। फूड, फूड में आप पाएंगे कि क्योंकि वहाँ पर फ्रेश वाटर बहुत सारे नॉर्दर्न गुजरात और Rajasthan, they are having scarcity of water, so as a result fresh vegetable, fruit वो सब उनके फूड डाइट में कम होता है। Usually grain, pulse, dry item, long shelf life हो, जैसे दाल बाटी चूरमा, ऐसे ही सब आहार वो ज़्यादा लेते हैं। और हमने पढ़ा कि कल्चर उसका एक मटीरियल कंपोनेंट है फूड, तो फूड यहाँ पर अलग है, तो ये एक cultural pocket बन गया। Similarly rural male prefer to wear turban, kurta, dhoti. Festival में फीमेल डेटी के साथ जुड़े हुए फेस्टिवल बहुत ज़्यादा मनाए जाते हैं, नवरात्रि वगैरह। So that is Gujarati Rajasthani culture. फिर उससे completely opposite side north east India में जाए तो वहाँ पर आप एथनिक cultural pockets देख सकते हैं। सिक्किम में दो सब कल्चर हैं, एक बुद्धिस्ट कल्चर है और दूसरा नेपाली ब्राह्मण लोगों का हिंदू टाइप का कल्चर है। मेघालय के अंदर खासी गारो रिलीजन कम्युनिटी का जहाँ पर दबदबा है, तो मैट्रिलिनियल सिस्टम प्रिवेल्स, मतलब कि हस्बैंड अपना घर छोड़ के वाइफ के घर में रहने जाएगा, मतलब मदर इन लॉ के घर में फैमिली में रहने जाएगा। तो उसके ऑपोजिट मणिपुर में माइटी डोमिनेटेड एरियाज, वहाँ पर patriarchal and patrilocal practices are more prevalent, कि बेटे को पेरेंट्स की प्रॉपर्टी मिलेगी और डॉटर को हस्बैंड की फैमिली के साथ रहना पड़ेगा। So accordingly their cultural pockets and practices are different. वो इंटरनली कैसे डिफरेंट है वो सब हमने लिखना नहीं, हमने सिर्फ ये कहना कि ये स्मॉल कल्चर पॉकेट, ये स्मॉल कल्चर पॉकेट, ये सब छोटे-छोटे पूरे भारत में India है। ये कोई एक नहीं कि अमेरिकन कल्चर मतलब एक चीज़ पूरा ऐसा नहीं है, अलग-अलग छोटे-छोटे Indian Culture है। And lastly the conclusion, thus we can find the cultural pockets of small India all over the nation, yet हम सब लोग प्रेम भाव से रहते हैं, bearing the occasional incidents of violence and hatred. Indian civilization has always celebrated plurality and promoted love and tolerance, and it has helped us all of us to survive, sustain and flourish under a united India, and it is the duty and responsibility of every citizen to protect and preserve our cultural heritage. मैंने आपको अभी बताया तो ऑब्वियसली इसको अब सारे एग्जाम्पल के साथ हम लिख सकते हैं, but in real exam it is not possible कि हमको सभी कुछ तुरंत याद आ जाए। So sometimes you have to, जो अपनी वर्ड लिमिट है 250 वर्ड्स में लिखना है, आपको इतने सारे लिखने को नहीं मिल रहा है, if you are not getting और रिमेंबरिंग the type of differences और examples, तो फिर आपने जवाब को जो मुद्दा आपके पास है उसको एलेबरेट करके लिखना पड़ेगा। और ऐसी परिस्थिति में जो बोल बच्चन करना पड़ता है वो तभी हो सकता है इफ़, सॉरी ये क्या हुआ मुझे देखना पड़ेगा, just a minute, I think there is some technical issue, no I hope it is working fine. खैर तो आपके पास अच्छी वोकेबुलरी होनी चाहिए। एक मिनट में ये लेज़र पॉइंटर सेलेक्ट करूँ। अच्छी वोकेबुलरी होना ज़रूरी है। देखिए यहाँ पर कंक्लूजन में मैंने कितने सारे सिनोनिम्स यूज़ करके एक ही बात को बड़ा करके लिखा है। It is the duty of every citizen, नहीं, it is the duty and responsibility of every citizen, बात तो वही है बट दो शब्द यूज किए तो लंबा हो गया। India हैज़ सर्वाइव्ड, तो सर्वाइव नहीं, सर्वाइव, सस्टेन, फ्लोरिश, तीन मिल गए। Love, tolerance, violence, hatred, right. तो मिलते जुलते शब्दों को डाल डालकर आपने जो आपके पास थोड़ा मटेरियल है उसको और बड़ा करके वर्ड लिमिट को फिलअप करना है। And therefore good vocabulary is also very important for the examination. ये क्वेश्चन के अंदर लोग क्या गलतियां कर सकते हैं? एक तो ये मैट्रियार्की और पैट्रियार्की क्या है, उसका क्या डिफरेंस, वो सब सोशियोलॉजी यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं करनी, सिंपली एक लाइन में लिख दिया कि वो ऐसा कल्चर है, वो ऐसा कल्चर है। Then stereotyping with a common brush stroke, वो नहीं होना चाहिए। पूरा साउथ India मतलब एक ही rice and lungi, that is not the way. अलग अलग उनके बहुत सारे कल्चरल खूबियाँ हैं, you have to mention it. South Indian culture is not same, Telugu culture different than Kerala, right. So individual small pockets बनते हैं। सिमिलरली कोई एक वेस्टर्न India का कल्चर नहीं है, गुजरात राजस्थान की चीज़ें अलग है, महाराष्ट्र गोवा कोंकण की चीज़ें अलग है। Even within Gujarat northern part Rajasthan के साथ ज़्यादा मैच करेगा, सदर्न पार्ट में Maharashtra type food and practice ज़्यादा देखने को मिलेगी। So there is no single common stereotype के टाइप के जवाब नहीं बनाने चाहिए। ये थियरी का क्वेश्चन बोल सकते हैं। डिफ़िकल्टी लेवल मीडियम, 15 में से मुझे लगता है ज़्यादातर लोग 5 मार्क के आसपास उन्होंने खेला होगा, क्योंकि वो सीधा South India versus North India type की चीज़ें, ये कल्चर और ये कल्चर, वो उससे ज़्यादा रिफाइंड आंसर होना चाहिए। और ये कोई आसमान से टपका हुआ प्रश्न भी नहीं, माजिद हुसैन का वो चैप्टर 13 देखा हो, आराम से इसको हैंडल कर सकते हैं। So that was the third question culture के बारे में, और हमने देख लिया। Now I think let us take a break for 5 minutes और उसके बाद बाकी के 3 सवाल भी हम लोग देख लें।